एक बार की बात है गौतम बुद्ध अपने आश्रम में अपने सभी शिश्यों को शिक्षा दे रहे थे कि दुनिया की सबसे तेज छुरी हमारी जबान है और दुनिया के सबसे खतरनाक हथियार हमारे शब्द है जो बिना किसी का खून बहाए लोगों को अंदर ही अंदर मार सकते हैं हमारे शब्द हमारी ताकत हो सकते हैं लेकिन ये हमारी सबसे बड़ी कमजोरी भी हो सकते हैं अगर हमें नहीं पता कि कब कहां और क्या और कितना बोलना है यदि हम सही समय पर सही इरादे के साथ सही शब्दों का प्रयोग करते हैं तो ये हमें एक सफल व्यक्ति ब प्रसिद्ध बहुत भी शुक्रा करते थे उनका नाम रिसाई था रिसाया केले रहते थे दुनिया के शोर शरावे से दूर जंगल में वो रहते थे और वह बड़े ही पानी और प्रभु भक्त व्यक्ति थे इसलिए वह पूरे जापान में बहुत अधिक प्रसित्ध थे एक दिन एक राजकुमार रिसाई के पास आया और बोला हे प्रिय भिक्षू मैं हमेशा ठका हुआ निराश और परिशान महसूस करता हूँ मेरा मन बहुत अशान्त रहता है अलांकि मेरे पास सब कुछ है दॉलर शोहरत सुख सुविधाएं जो हर व्यक्ति चाहता है या पानी की इच्छा करता है लेकिन फुर भी मेरे अंदर एकनी अशान्ती और चिंता क्यों है रिसाई ने उसकी बाद बहुत ही ध्यान पूर्वक सुनी और कुछ सोचने के बाद कहा तुम इस प्रश्न का उत्तर जानते हो बस तुमने कभी इस प्रश्न को हल करने की कोशिश नहीं की लिए रिसाई ने आगे कहा मैं एक रिसर्ज करना चाहता हूँ क्या तुम मेरा साथ उसमें दोगे इस रिसर्ज के बाद तुम्हारे जीवन में किसी भी तरह की आशान्ती और चिंता नहीं रहेगी ये बातें सुनकर राजकुमार बहुत हैरान था उसने रिसाई से कहा पताईए मुझे क्या करना होगा अपने मन की शान्ती के लिए मैं कुछ भी करने को तयार हूँ राजकुमार की इन ही बातों को सुनकर भिक्षु ने कहा तो फिर आप अगले पंद्रह दिन के लिए मेरे आश्रम में रहोगे और एक सामान्य व्यक्ती की तरह अपना जीवन व्यतीत करोगे और इन पंद्रह दिनों में तुम अकेले और चुपचाप रहोगे जितना हो सके कम बोलोगे राजकुमार उस बिक्षु की बातें सुनकर सहमत हो गया पहले दिन राजकुमार को लगा कि उसका मन सामान्य से अधिक अशान्त और विचलित है उसके मन में तरह तरह के विचार आ रहे हैं और वह आम लोगों की तरह जीवन जीने में असहज महसूस कर रहा है उसे अंदर से बोलने की इच्छा हो रही थी लेकिन वह चुपचाब रहा उसके मुह से एक भी शब्द नहीं निकला बस वह चुपचाब बैठा रहता लेकिन रात होते होते उसे अंदर ही अंदर शान्ति का अनुभव होने लगा उसके लिए यह अनुभव अजीब था वह फुच से पूछ रहा था कि वह अंदर ही अंदर इतना खुश क्यों है और उसकी आंतरिक बेचैनी और चिंता कम क्यों होने लगी है अगले दिन राजकुमार अकेला चुपचाब बैठा रहा और वह प्रकृती को निहार रहा वह पौधों को, फूलों को, आकाश में उड़ रहे पक्षियों को वह अपने जीवन में पहली बार यह अद्भुत द्रिश्च महसूस कर रहा था कि उसके पास कितनी सुंदरता है वह दिन भर प्रकृती की सुंदरता को निहारता रहता और उसकी ताजगी को महसूस करता रहता इसी तरह से दस दिन बीट गए और उसके मन की सारी बेचैनी, सारी हलचल, सारी उत्तल पुथल और सारा तनाव गायब हो गया ग्यारवे दिन की सुबह, राजकुमार फिर से एक आंथ में बैठ गया और कुछ ही मिनटों में उसकी आँखें अपने आप बंद हो गई और वह गहरे ध्यान में चला गया वह पूरे दिन वही पर आँखें बंद करके बैठा रहा और गहरे ध्यान में डूबा रहा ना कोई शब्द ना कोई चिंता राजकुमार भीतर से असीम, शान्ति और आननद से भर गया राजकुमार अपने बाकी के चार दिन इसी तरह गहरे ध्यान में व्यतीत करने के बाद पंद्रह दिन बाद रिसाई के सामने प्रस्तुत हुआ और रिसाई को प्रणाम करके बोला प्रिय भिक्षू मुझे उत्तर मिल गया कि मेरे मन में इतनी उथल पुथल और चिंता क्यों थी मैं जान गया कि मेरा मन इतना अशांत और विचलित क्यों था रिसाई मुस्कुरादे हुए पूछा बताओ क्या उत्तर मिला तुम्हें राजकुमार ने कहा मैं आवश्यक्ता से अधिक बातें करता था मैं किसी पर भी अपने शब्द और बूर्जा व्यार्थ करता था मैं दिन भर अपने लोगों सिप अब्दू की बातें करता रहता और फिर उनी के बारे में अकेले में सोचता रहता और ज्यादा तर समय नकारात्मक ही सोचता रहता इस तरह में बस अपना समय बरबात कर रहा था ज्यादा बोलने और नकारात्मत सोचने की वजह से मेरा मन अशानत और बेचैन हो गया था और इसी वजह से मैं किसी भी काम को ठीक से नहीं कर पा रहा था जिसकी वजह से मैं हर काम में असफल होने लगा और फिर इन्ही लगातार मिलने वाली असफलताओं की वजह से ही मैं और भी उदास और चिड़-चिड़ा हो गया इन्ही सभी चीजों की वजह से मेरा जीवन नश्ट हो रहा था लेकिन यहाँ पर बिदाय हुए 15 दिन मेरे लिए पूरी तरह से अलग थे मुझे कुछ अलग ही एहसास यहाँ पर हो रहा था अब मुझे ऐसा लग रहा है मैं अपना जीवन पूरी तरह से जी रहा हूँ लेकिन इससे पहले मैं अपना जीवन गलत तरीके से जी रहा था और मैंने यह भी सीखा कि हमें सिर्फ ध्यान करने की जरूरत नहीं है ध्यान अपने आप होता है जब हम इस शान्त और मौन होते हैं ध्यान के पिछले कुछ दिनों के दौरान मैंने जो पहली चीज सीखी वह यह है कि मनुष्य के जीवन के सबसे महतुकोन घटना स्वयम को जानना है यह सुनकर रिसाई ने कहा सिर्फ तुम ही नहीं दुनिया में ज्यादातर लोग जरूरत से ज्यादा बोलते हैं आज भी लोग ज्यादातर समय केवल एक दूसरे को नीचा दिखाने के लिए ही बोलते हैं कुछ लोग ना चाहते हुए भी बातें करते हैं और अपना जीवन बरबाद कर लेते हैं। प्रिसाई ने राजकुमार को चुप रहने का महत्तो समझाते हुए कहा। एक बार गौतम बुद्ध से उनके शिश्यों ने पूछा प्रियबुद्ध आप ज्यादा तर समय चुप क्यों रहते हैं। बुद्ध ने कहा क्योंकि चुप रखने से व्यक्ति अंदर से अनंत शांती की गहराईयों में होता हूँ। मौन अपने भीतर उतरने की पहली सीड़ी है। मौन के बिना स्वया को जानना असंभव है। स्वया को जानने और समझने का पहला नियम है कि मौन हो जाओ, उतना ही बोलो, जितना अत्यंता वश्यक हो, बेफिजूल की बातें करना छोड़ दो। तुम अचानक पाओगे कि 90% से भी ज्यादा थर लोग व्यर्थ ही ज्यादा बोलकर अपना समय बरबाद कर रहे हैं। ना बोलने का कोई भी नुकसान नहीं है। लेकिन यदि आप ज्यादा बोलते हैं, तो आप अत्यधिक गलती कर देते हैं। अगर व्यक्ति कम बोलना शुरू कर दे दो, दुनिया की 90% मुसीबतें कम हो जाएंगी, जगडे फसाद कम हो जाएंगे, उपद्रफ कम हो जाएंगे, अदालतें कम हो जाएंगी। अगर लोग थोड़ा चुप रहना सीख लिए, संसार की बहुत सारी समस्याएं हैं, बहुत सारा उपद्रफ, सिर्फ बोलने से पैदा होते हैं। सारी बात मौन सीखने की है, जब तुम नहीं बोलते तब तुम एकांत में अकेले हो गए, भरे बाजार में भीड में खड़े हो नहीं बोलते, हिमालय के शिखर में पहुँच गए, जिसने मौन की कला जान ली, वो भीड में भी अकेले होने की कला जान लेता है, वो अपने तर पूर्जा को बचा लोगे और फिर इस स्थिती में पहुंच जाओगे कि तुम कम बोलने लगोगे अगर तुम किसी के यहां पर जा रहे हो और परेशान हो जाओ तो ऐसे में होचित है कि आखें बंद कर लो और अपने में खो जाओ वहां से आपको ताजगी महसूस होगी क्योंकि तुम्हारे अंदर ही जीवन का वस्त्रोत छिपा हुआ है वह किसी दूसरे में नहीं है इसके बाद राजकुमार उस रिसाई से पूछते हैं आखिर कौन हमें अपने अंदर तक लेकर जाएगा ये बातें सुनकर रिसाई बु जाओगे यही तुम्हारा सूरज उदय होगा और यहीं से अस्त होगा इसी प्रकार तुम बार बार डुपकी लगाओ जब भी तुम डुपकी लगाकर लोटोगे वहां से तुम पाओगे फिर ताजगी भरी जीवन की नई संपदा मिलेगी इस नई शक्ति के जन्म होने से तुम्हारी ठकान गई उदासी गई चिंता गई जैसे कोई स्नान करके लोटता है तो शरीर शीतल हो जाता है शांत हो जाता है ऐसे ही जब कोई भीतर से साफ होकर वापस आता है मौन में स्नान करके लोटता है तो समस्त अस्तित्व समस्त व्यक्तित्व शांत और मौन हो जा आई उसकी एक अंतरधारा लगातार तुमहारे भीतर बहती रहती है। तुम बोलते तो हो, तुम शब्द का उपयोग भी करते हो। लेकिन वो तुम्हारे मौन को खंडित नहीं कर पाती। एक बार गेहरे मौन में स्थिर हो जाओ। फिर तुम्हारी वानी में भी मिठास आ जाएगी, तुम्हारा बोलना संगीत पोर्ण होगा, तुम्हारा बोलना सत्य होगा, तुम बोलोगे तो दूसरों पर भी शीतलता चा जाएगी, जैसे ही तुम अंदर से चुप होते हो, तुम इतने शक्तिशाली होने लगते हो कि समा राजकुमार उनका धन्यवाद करकर अपने महल में चला गया। दोस्तों, आपने भी अनुभव किया होगा कि बहुत ज्यादा बात करने से दिमाग अशांत हो जाता है। जिससे हम अपने दिमाग पर नियंतरण खो देते हैं और साथ ही अपना ध्यान भी खो देते हैं। जो लोग बहुत ज्यादा बोलते हैं, उनके पास किसी एक काम पर ध्यान केंदरित करने की काबिलियत नहीं होती। वो अपने किसी भी लक्षे पर पूरी तरह से केंदरित नहीं कर पाते। अगर हमारा दिमाग एक जगह केंदरित नहीं है, तो हम जीवन की सच्चाई नहीं समझ पाते। और ना ही मन चाही सफलता कभी हासिल कर पाएंगे। इसके अलावा भी आपने देखा होगा कि जो लोग अधिक बोलते हैं, वो अकसर लोगों के बीच हसी का पात्र बन जाते हैं। और जो लोग कम बोलते हैं, और अपनी बात पर कायम रहते हैं, उन्हें लोगों से सम्मान मिलता है। लोग उनकी बातों को सुनते हैं, और उन पर भरोसा भी करते हैं। जो लोग जरूरत से अधिक बोलते हैं और अपने विचारों के बारे में पक्के नहीं होते, उनका दिमाग स्थिर और विचलित रहता है, शोर से भरा रहता है। और एक अशांत दिमाग वाला व्यक्ति जीवन में किसी भी चीज में सफल नहीं हो पाता, क्योंकि वह किसी भी काम में फोकस नहीं कर पाता। यदि किसी व्यक्ति को ये पता है कि उसे कब, कहां और क्या बोलना है तो वह व्यक्ति सच में बहुत बुद्धिमान है और ऐसा व्यक्ति जहां भी जाता है उसका व्यक्तित्व आकरशन का केंद्र बन जाता है और वह जो कुछ भी करता है उसमें सफल अवश्य होता है अगर हम किसी महान और सफल व्यक्ति के व्यक्तित्व को गहराई से देखें तो पाएंगे कि वो कम बोलते हैं और कम से कम शब्दों में अपनी बात खत्म कर देते हैं वो बोलने से पहले वो चीजों और जिसके बारे में उसे बोलना है उनके बारे में गहराई से सोचते हैं लेकिन जू लोग बहुत ज्यादा बोलते हैं बहुत बार वो जूट भी बोलते हैं और अपनी बातों से दूसरों के मन और विचारों पर कच्रा डालते रहते हैं। वह ज्यादातर समय दूसरों की बुराई करते रहते हैं। इसलिए उनके अपने भी उनसे नफरत करने लगते हैं। और उनसे बचने की कोशिश करते हैं। हमारे भारतिय उपनिशदों में कहा गया है कि हमारे शब्द वास्तविक ब्रह्मशक्ति है मौन से धहर्य आता है धहर्य से ध्यान और ध्यान से हम अपने जीवन के बारे में जागरूप हो जाते हैं इसलिए अगर हम ज्यादा पात करते हैं तो हम मौन को खो देते हैं जो मन की शांती का पहला स्थम्ब है दोस्तों आज से हम भी चुप रहने का अभ्यास अवश्य करेंगे आज से हम भी वही बोलेंगे जो जरूरी है और हम कोशिश करेंगे कि कम से कम शब्दों में अपनी बात खत्म करें और हो सके तो कोशिश करेंगे कि रोज कम से कम 30 मिनट एक आंत में चुप चाप बैठेंगे और मुझे पूरा विश्वास है कि इस से हम सब के अंदर एक सकारात्मक बदलाव जरूर आएगा इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करते हैं दोस्तों उमीद करता हूँ आपको इस कहानी से एक अच्छी सिख मिली होगी ये कहानी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही इस कहानी को अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि उन्हें भी इस कहानी से कुछ सिखने को मिल सके धन्यवाद